कपिल शर्मा के लिए एक और बुरी खबर कई गुना बड़ी शो को नापसंद करने वालों की संख्या कॉमेडियन कपिल शर्मा और सुनिल ग्रोवर के बीच फ्लाइट में हुआ विवाद बढ़ता ही जा रहा है किकु शर्मा को छोड़ टीम के बाकी सदस्यों ने दकपिल शर्मा शो को बायकॉट कर दिया है और इसका सिधा असर शो की विवर्शिप और टी आरपी पर पड़ रहा है शो के हालिया दो यूट्यूब एपिसोड को लाइक की तुलना में तीन गुना ज्यादा लोगों ने डिसलाइक किया है जबकि शो के पुराने एपिसोड में लाइक करने वालों की संख्या नापसंद करने वालों से कई गुना ज्यादा रही है इस पसंद नापसंद में आये बदलाओ को शो की घटती लोग प्रियता, एपिसोड में कंटेंड की कमी और फ्लाइट में कपिल के हंगामे का असर भी कहा जा सकता है शो के लेटेस्ट एपिसोड में फिर्म नाम शबाना के मनोज वाजपई और तापसी पन्नू महमान के रूप में आये थे खबर लिखे जाने तक यूटूब पर इस एपिसोड को पंदर लाग से ज्यादा बार देखा गया है और इससे 14,620 लोगों ने पसंद किया और 51,000 लोगों से ज्यादा लोगों ने नापसंद किया है वही श्रनीवार को परसादित किये गए स्टैनप कॉमेडियन स्पेशल एपिसोड को केवल 2,99,256 लोगों ने देखा है इससे 6,684 लोगों ने पसंद किया और 19,700 लोगों ने नापसंद किया है जबकि कपिल शर्मा शोग के इससे पहले के ज्यादा तर एपिसोड को एक करोड से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं